हाई गाइस आज हम बनाएंगे पनीर के प्रांठी जो है तो बहुत सिंपल वर जिस तरह से हम बनाएंगे यह फटेंगे भी नहीं और हमेशा फुले फुले से बनेंगे इसके लिए हम पनीर को ग्रेट करके लेंगे मैंने ग्रेटर से ग्रेट किया है पनीर को मैश नहीं करें कि इस तरह से अब हम इसमें खूब सारा पनीर भार देंगेεται कि इस तरह से खूब सारा भर दें आप ये बिल्कुल भ नहीं फटेंगे और फिर इसे अच्छे से बन्द कर दे इस तरह है बिल्कुल बंद कराओओ कि अब फिर से किसे हातों से थोड़ा सा बड़ा कर दे沒錯 रोल करके धीरे-धीरे से अब हम इसी रोलिंग बोर्ट पे हलके हाथ से रोल करेंगे बिल्कुल चारों तरफ से पतला-पतला सा अब मैंने तवा गरम होने रख दिया था अब हम इस पर सेक लेंगे इसको इस तरह एक साइड जब पक जाएगी फिर हम उस पर गी लगाएंगे यह देखे यह दूसरी साइड भी लगादेंगे हम यह देखे इस तरह से फूला-फूला सा और फटेगा भी नहीं और फूला-फूला सा बनेगा यह हमेशा इस तरह से आपका पनीर का प्रांथा बनकर त्यार है थैंक यू जस ब्रांगे वजबाने भीप देखे टूला-फूला बन दो हमेंगे रपाया को जात बनेगा सा और भी लादेखे तरसम ड़ksom कर दिखे लिक में ऑनेगा बनेदोगा, यह दो मेंगis प्लानेージ लाएगा, डिए वां शॉला हम प्याए़कूला